Hey guys, welcome back to Kanak Institute, मैं हूँ मंदीप और आज की वीडियों बात करने वाल है Investment Plan के MLM Software के बारे में जैसा कि आपने सुना होगा Market में कि आप 10$ या 100$ लगाओगे तो आपको कुछ return daily मिलेगा या फिर weekly मिलेगा या monthly मिलेगा और अगर आप team बनाते हो तो team से भी आपको percentage wise या फिर label wise income मिलेगा, that means कि आपको active और passive income के यहाँ पे दो चीज़े समझाया जाता है, like आप जितने काम करते हो, जो भी आप diet करोगे वहाँ से active income आड़ा है, बट आपके team के तो जो भी income आएगा, वो होगा आपका passive income और यह लोग market में इस plan को इस तरह से बोल के चलाते हैं, कि यह आपके जो पैसे हैं, इनको invest करते हैं ट्रेडिंग में फिर वहाँ से जो profit generate होता, वो आपके साथ share करते हैं, अब इनका एक और मानना होता है, कि यह आपको एक fixed profit share नहीं करेंगे, या daily, या weekly, या monthly, ये कुछ percentage में भी share कर सकते हैं, इनका एक range होता है, आगे पीछे का, तो आज की वीडियो में आपको इस तरह के software का एक live demonstration दिखाऊंगा, और दिखाऊंगा कि कैसे यहाँ पे अगर 100 डॉलर या 200 डॉलर invest के जाता है, तो वहाँ पे आपको trading income के नाम पे जो चीज़े मिलती है, वो कैसे मिलती है, साती साथ अगर उसके team बनते हैं, तो team से भी कैसे income आते हैं, तो चलिए देखते हैं कि किस तरह से investment plan का software काम करता है, तो आपके सामने admin panel है, मैं इसको login कर लेता हूँ, admin के user ID और password से, तो इसको जैसे मैं login करूंगा, तो इसके dashboard open हो जाएगा, और इसमें मुझे इनके बारे में जो information dashboard पे, जो so करना था, वो यहाँ पे दिख रहा है, कि total member कितना active कितना है, और इसको customize according to plan किया जा सकता है, अभी यह उतना ज्यादा customize नहीं है, और इसमें user की dashboard की बात करें, तो user में पहले मैं registration कर लेता हूँ, और अपने नीचे एक ID लगा भी लेता हूँ, जिससे यह होगा, कि मुझे direct income के बारे में भी पता चल पाएगा, तो चलिए, एक register करते हैं, एक ID लग गया, अब इसके नीचे मुझे क्या करना है, एक ID लगाना है, तो just मैंने इसका, यह user ID है, मैंने उनको copy कर लिया, अब इस user ID को मैं यहाँ पर use कर लेता हूँ, as a sponsor ID, और मैं इसका नाम देता हूँ, D1 या demo 1, जिससे यह पता चलेगा है, कि यह हमारा downline है, अब यह पहला वाला जो ID था मेरा, connect technology, मैं उनको login करता हूँ, और उनसे मैं कुछ pin डालता हूँ, admin से, जिससे यह पता चलेगा है, कि investment के मिल रहा है, current balance मेरा क्या है, total withdrawal मैं आज तक कितना किया है, label income क्या है, direct team मेरे पास कितने है, active कितना है, direct में, number of e-pin और fund balance, तो अभी यहाँ पे बहुत कुछ zero दिख रहा है, तो मैं भी क्या कर लेता हूँ, pin देता हूँ, तो pin यहाँ पे management में जाना है, generate pin पे click करना है, जिसको भेजना है उसका user ID, plan यहाँ पे number of pin select करना है, और यहाँ पे plan लेना है, कि कितना count सा plan का देना है, तो जिससे 500 का plan का मैं 2 pin भेज रहा हूँ, अगर मैं यहाँ 5 pin करूंगा, तो 5 pin चला जाएगा 500 का plan का, तो अभी दे कि e-pin send successfully आगया, अब मैं यहाँ पे refresh कर लेता हूँ, तो मुझे यहाँ पे दिख जाएगा कि मेरे पास 5 pin है, अब मुझे जाना है pin management में और e-pin detail में जाना है, जिससे मेरी ID activate होगी, तो मैं यहाँ top up टे किली करूंगा, और यहाँ पे अभी मेरे पास एक form खुल गया गया, यहाँ पे अपना user ID डालना है, या फिर जिसका active करना उनका डालना है, और यहाँ पे plan select करना है, तो 500 का plan है, और pin automatic selected है, तो user activate successfully, अब dashboard पे आते हैं, तो मुझे यह दिखा देगा कि मेरा investment जो है 500 डॉलर का है, अब जो 500 डॉलर का investment हो गया, तो according to this dashboard के हिसाब से और इस software के हिसाब से 20 percentage daily का था यहाँ पे bonus, यानि कि जब आप लगाते हो पैसे, तो 20 percentage आपको return daily मिलना स्टार्ट होता, तो यह कैसे मिलेगा, तो यह जब मिलना स्टार्ट होगा, तो daily bonus income में दिखेगा, तो मैं आपको एक दिखा देता हूँ, suppose करो कि आज का दिन इसका निकल गया, जैसे आज का दिन निकलेगा, तो यहाँ पे 20 bonus income increase हो रहा है दिरे-दिरे, इसी तरह से अब मैं इसके downline वाले को active करता हूँ, और देखता हूँ कि उससे कितना income हमें मिलता है, तो team पे जाना है, direct team मैं निकाल लेता हूँ, e-pin में जाकी, e-pin detail में जाते हैं, तो जो इसका direct team है, उसका user और submit कर लेता है, तो जैसे यह activate होगा, तो इसमें label income मुझे मिल जाएगा, तो देख लेते हैं, first label पे 1 dollar मिला, यानि कि आपके नीचे अगर कोई लोग आता है, तो पहले label पे उससे आपको 1 dollar मिलता है, तो यह customize आप अपने plan के हिसाब से भी कर सकते हैं, इनको, इनमें कोई बड़ी बात नहीं है, इस plan का मैं मोटा मोटी समझा दो, तो daily best percentage income return में मिलता है, और इनके साथ अगर label income के बात करें, तो label income मैं बता देता हूँ, कि पहला label पे 1 dollar, दूसरा पे 0.5 dollar, तीसरा पे 0.25 dollar, चौथा पे 0.5 dollar, पाचमा पे 0.5 dollar, अब यह जो label income है, इनको according to plan, जो भी आपका plan होता है, उसकी हिसाब से इसको set के जा सकता है, चाहे आप 10 label का बनाओ, 20 label का बनाओ, उनसे कोई फ़रक नहीं पड़ता है, तब ही आप देख पाड़े होंगे, कि investment plan का software यहाँ पे 1 dollar में देख रहा है, और यह किस तरह से work किया, वो भी आप बनाना है, तब हमें contact कर सकते हैं, जैसे कि आपने अभी देखा कि किस तरह से यहाँ पे profit generate होता है, या daily share income जाता है, या trade income बोलो, वो जाता है, और label wise जब team बनते हैं, तो उनसे income आता है, इनको आप दो तरह से बना सकते हो, fund wise भी बना सकते हो, पीन wise भी बना सकते हो, यह depend क पूच सकते हैं, या फिर WhatsApp के दरूब पूच सकते हैं, और इस वीडियो में अगर आप कुछ भी नए आपको सीखने को मिला है, तो वीडियो को like करिए, comment करके feedback दीजिए, अगर आपको कुछ लगड़ा है कि मुझे change करना चाहिए, या फिर अपने में improvement लाना चाहिए, तो भी सोजाओ, comment section में दीजिए, और चनल पर पहली बार आया है, तो चनल को जरू subscribe करिएगा, क्योंकि आपको इहां पर business और technology, इन दोनों के वीडियो मिलते रहेंगे,